तो चलिए दोस्तों, आप लोगों ने गोभी की सब्ज़ी तो बहुत ही तरीके से खाई होगी, आलू गोभी, आलू सभी चीज़ों में डाल करके। आज मैं बनाती हूँ गोभी की एक नए तरीके की सब्ज़ी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक गोभी और गोभी को मैंने अच्छे से साफ़ कर ली है और इनके छोटे छोटे टुकड़े कर कर मैंने गर्म पानी में डाले हुए थे, जिसमें कि इसमें अच्छे से गर्म पानी में डाल दिए थे इसलिए जिसमें कि कीड़े वीड़े होंगे तो वो निकल जाएँगे और गोभी तो हमारी पहले से ही साफ़ थी। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कटोरी बेसन और बेसन में मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा लाल मिर्च, जिसमें कि आधी चम्मच, और यहीं पे मैं ले लेती हूँ थोड़ा सा नमक और अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करके मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका बढ़िया से पेस्ट बना लेते हैं। तो एकदम गाढ़ा पेस्ट बनाना है दोस्तों। और यहीं पे मैं अच्छे से पेस्ट हमारा बन चुका है तो यहाँ पर मैंने लिए आधी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को मैं इस तरीके से मसल के डालूँगी जिसमें कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारे अच्छे सा पेस्ट तैयार हो चुका है। तो जो मैंने गोभी निकाल के रखी है गर्म पानी से, वो मैं अब डाल देती हूँ और डाल करके गोभी और बढ़िया से बेसन मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करके इसको मैं पकौड़े के नामा तल लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तो रिफाइन हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है एकदम। और यहीं पे मैं निकाल लेती हूँ पकौड़ी। तो जिस तरीके से आप बेसन की पकौड़ियाँ बनाते हैं ना, बिल्कुल सेम उसी तरीके से बनाना है। और यहाँ पर मैंने एक साइड की हमारी पकौड़ी सिक चुकी हैं तो मैं इनको पलटा देती हूँ और दूसरी साइड भी सेक लेती हूँ अच्छे से, इसमें कि बढ़िया से ब्राउन हो जाए। और ये मैं उल्टाते पलटाते इनको बढ़िया से सेक लूँगी। और ये एक दोनों साइड अच्छे से हमारी सिक चुकी हैं तो यहाँ पर मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। तो यहाँ पर मैंने ले ली है प्लेट और प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ और निकाल के रखती हूँ एक साइड, और जो बची हुई है वो भी मैं सेक लेती हूँ। और यहाँ पर हमने जो तेल था वो मैंने निकाल दिया और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल रखा हुआ है तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ लहसुन और प्याज जो मैंने बारीक बारीक से काटी हुई है, और हरी मिर्च मैंने दो तीन काटी थी, एक मैंने बड़ा साइज़ का प्याज काटा हुआ था, दो तीन लहसुन की कलियाँ थी। इनको चला देते, इनको पकने देते धीमी आंच में। तब तक मैं ले लेती हूँ कटोरी और कटोरी में मैं कुछ मसाले डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधी चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच मैंने हल धनिया पाउडर और यहाँ पर आधी चम्मच मैंने ली लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डालिएगा। और यहीं पे मैं डाल देती हूँ आधी चम्मच हल्दी और डाल करके सभी मसाले अच्छे से पाँच मिनट के लिए रख देते हैं, फूल फूल जाए जिसमें कि। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज हमारा बढ़िया से पक चुका है। तो यहाँ पर लहसुन भी पक गया है। तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ जो मैंने मसाला तैयार किया था वो मैं डाल देती हूँ और डाल करके स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ और अच्छे से दो तीन मिनट तक पका लेती हूँ। धीमी आंच में दोस्तों पकाना है। तो यहाँ पर दो तीन मिनट हो चुके हैं, तेल बिल्कुल ऊपर आ चुका है।
तो जो जिस कटोरे में मैंने बनाई थी पकौड़ी, उसी कटोरे का मैंने जो बेसन था वो मैंने धुल करके डाल दिया है और यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला हुआ है। तो पानी में हल्के से गुनगुनाहट आ गई है तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ जो मैंने पकौड़ी बनाई थी गोभी की, वो मैं डाल देती हूँ और डाल करके बढ़िया से पका लेती हूँ। तो यहाँ पर दस मिनट लगेगा पकने में। तो दोस्तों दस मिनट हो चुकी है और हमारी सब्ज़ी एकदम बढ़िया से पक गई है। तो आपको दिखा देती कितनी स्वादिष्ट हमारी सब्ज़ी बनी हुई है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप चाहें तो रोटी के साथ या चावल के साथ या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ रोटी के साथ सर्व करूँगी और आपको दिखा देती हूँ कितने सॉफ्ट बने हुए हैं जो हमारे गोभी के पकौड़े हैं, एकदम बिल्कुल सॉफ्ट बने हुए हैं। ये देखिए। तो दोस्तों, कैसी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करना। Bye bye.